12 नवंबर से लेकर 16 दिसंबर के बीच में भारत में 48 लाख शादियां होने वाली हैं और महज 34 दिन के अंदर जो 48 लाख शादियां होने वाली हैं उसमें जितना पैसा खर्च होगा आप सुनेंगे तो आपका दिमाग आपके जगह से हिल जाएगा। और सोचकर देखिए, महज 34 दिन के भीतर 48 लाख लोग शादी के बंधन में बंध जाएंगे। और अगर पैसे का बात आप जानने के लिए बहुत ज्यादा तत्पर हैं तो हम आपको बता देते हैं, महज 34 दिन के अंदर सिर्फ शादी में एक रिपोर्ट के अनुसार लमसम लमसम 6 लाख करोड़ रुपए का खर्च होने वाला है और भारत की इकोनॉमी को इन शादियों के सीजन में गजब का बूस्ट मिलता है भाई। अब आप एक बार सोचिए, सिर्फ दिल्ली शहर में 5 लाख शादी होगा 34 दिन के अंदर। और अगर आपको मैथमेटिक्स में ज्यादा इंटरेस्ट है तो आप जोड़कर निकाल लीजिए कि एक दिन में कितना शादी होने वाला है। अगर आप भारत के हिसाब से बात करिएगा तो हर दिन सवा लाख शादी होगी और 34 दिन के भीतर 48 लाख लोग शादी के बंधन में बंधेंगे। और ये डेटा अब इतना सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है जिसका कोई हिसाब नहीं है। हम आपको उसी डेटा के बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम प्रशांत राय है और ये वीडियो अधिकारी अड्डा डॉट कॉम के द्वारा प्रायोजित है। अधिकारी अड्डा एक वेबसाइट है, एक ऐप है जो बीपीएससी सत्तरवीं का तैयारी करवाता है। मात्र 999 में ये लोग रोज लाइव क्लास देते हैं, रिकॉर्डेड क्लास भी देते हैं, पिछले 30 सालों में पूछे गए 1 लाख सवाल भी देते हैं और इसके अलावा 1 लाख और वन लाइनर सवाल देते हैं जो पीडीएफ में आपको मिलता है। इनका ऐप डाउनलोड करिए अधिकारी अड्डा और आप बीपीएससी का तैयारी करना शुरू कर दीजिए। अब लौटते हैं डेटा पर। डेटा का देखिए भाई दौर चल रहा है और अब अगर बिज़नेस का बात करिएगा तो उसमें भी सबसे ज्यादा डेटा ही महत्वपूर्ण होता है। और जो डेटा आया है वो कहता है कि 34 दिन के अंदर भारत में 48 लाख लोग शादी करेंगे और 48 लाख लोग जो शादी करेंगे उसमें जो अनुमानित खर्चा है वो लमसम लमसम 6 लाख करोड़ के आसपास है। 6 लाख करोड़ रुपया लोग शादी के शॉपिंग में, अब सामान और सर्विस दोनों इसमें इंक्लूडेड है। सर्विस यानी कि मान लीजिए टेंट वाला हो गया, आजकल तो बैरा जिसको वेटर बोलते हैं वो भी आता है, अलग-अलग लोग फूल वूल फेंकने के लिए भी आते हैं और इन तमाम सामान और सर्विस को मिला दीजिएगा तो 6 लाख करोड़ रुपए भारत के लोग 34 दिन में खर्च करेंगे और वो भी शादी के लिए।
सबको पता है कि शादी सबके लिए बड़ी बात होती है, वंस इन लाइफ टाइम मौका होता है। एक बार कोई शादी करता है तो चाहता है कि हम बड़े अच्छे से और धूमधाम से ब्याह करें, और ब्याह में वो चाहता है कि खूब ज्यादा खर्चा करें। अपना जो सगा संबंधी होता है उसको कपड़ा लत्ता लोग देता है, ये दिखाता है कि उनके पास कितना पैसा है, ये दिखाया जाता है कि उनके पास अमीरी कितनी है, वो कितने रईस हैं। और इसीलिए 6 लाख करोड़ रुपए का बजट है इस बार। और जो बिजनेस के एक्सपर्ट्स हैं, जो डेटा एनालाइज करते हैं, उन्होंने कहा है कि इस बार का बाजार बहुत गुलजार रहने वाला है, क्योंकि लोग अब खुलकर खर्च कर रहे हैं। डेटा में यह भी लिखा है कि कोरोना के बाद लोगों का जो माइंडसेट है वो बहुत बदला है। अब लोग बचाकर नहीं रखना चाहते हैं, उनको लगता है कि जीवन कब तक है इसका कोई पता नहीं है, और जितना हम मौज मस्ती कर ले, जितना अपने लाइफस्टाइल पर खर्च कर ले, वही बहुत है। और इसीलिए कोरोना के बाद लोगों ने अपने हाथों को खोला है। और अगर दिवाली का बात करिएगा और धनतेरस का, तो पूरे भारत में दिवाली धनतेरस में लमसम सवा चार लाख करोड़ का पूरे भारत में बिजनेस हुआ था। सवा चार लाख करोड़ दिवाली धनतेरस, और उसके बाद जस्ट 34 दिन के अंदर 6 लाख करोड़, यानी कि अगर आप रुपया का जो घूमने का तरीका देखिएगा तो वो पहुंच जाएगा 10 लाख करोड़ तक, और ये महज 60-65 दिन के भीतर भारत में हो रहा है। मिला जुलाकर अब जो बाजार है वो गुलजार होगा, इकोनॉमी को बूस्ट मिलेगा। मार्केट में जब पैसा आता है तो बिजनेस करने वाले खुश होते हैं, और बिजनेस करने वालों के पास जब हाथ में पैसा आता है तो नया नया चीज आता है, और इस शादी के सीजन में खूब भौकाल कटने वाला है। बाकी इस खबर पर कोई अपडेट आएगा आपको हम इतला करेंगे। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।